दोस्तो OnePlus 3 और 3T को लोगों ने काफी पसंद किया और अब ये खबर आ रही है कि OnePlus का अगला flagship smartphone OnePlus 5 भी जल्दी मार्केट में आने वाला है दोस्तो इस smartphone के कुछ specification वा images सामने आई है और खबर ये आ रही है कि इसकी पहली sale जून के शुरुवात से शुरू होगी दोस्तो कहा जा रहा है कि इस बार OnePlus कंपनी कैमरे पे ज़्यादा ध्यान दे रही है और इस take update में आज हम आपको OnePlus 5 के कुछ leaks के बारे में बताएंगे तो दोस्तो मैं हुवीभा और दरोगजी.com पर आप सब का स्वागत है दोस्तो आपको बता दे कि OnePlus 5 OnePlus कंपनी का तीसरा फ्लैक्शिप स्मार्टफोन होगा ओपो मार्ट लिस्टिंग के अनुसार OnePlus 5 की प्राइस 449 US डॉलर के आसपास होगी और उमीद की जा रही है कि OnePlus 5 OnePlus 3T से थोड़ा महंगा होगा वैसे दोस्तो फिलाल OnePlus 3D की प्राइस 449 US डॉलर यानी करीब 28,200 और OnePlus 3 की प्राइस 399 US डॉलर की है यानी करीब 25,700 की है भारत में OnePlus 3D की प्राइस 30,000 के आसपास है तो OnePlus 5 की प्राइस भारत में 30,000 से जादा की हो सकती है और अब स्पेसिफिकेशन की बात करें तो OnePlus 5 में 5.5 इंच Quad HD डिस्प्ले हो सकता है जिसका स्क्रीन रेजोलूशन 1440 x 2560 पिक्सल का होगा और leaked images को देखने पर इसके looks के बारे में कहा जा सकता है कि OnePlus 5 ब्लैक कलर वैरियंट में देखा जा सकता है जिसमें सेंटर में OnePlus का लोगो होगा इसमें 2.45 GHz Qualcomm Snapdragon 835 Quad Core प्रोसेसर की उमीद की जा रही है जो की Qualcomm का अब तक का सबसे पाउरफुल प्रोसेसर है इसके अलावा graphics के लिए यहां पर Adreno 540 GPU है, multitasking के लिए 6GB LPDDR4 RAM और 64GB वा 128GB की internal storage हो सकती है और अब बढ़ते हैं इसके camera की तरफ तो जैसा कि हमने पहले ही आपको बताए कि OnePlus कमपनी इस बार camera पे बहुत मेहनत कर रही है तो इसमें vertical dual camera setup के साथ 12MP का rear camera हो सकता है, यह dual camera setup है जिसमें standard RGB plus monochrome lens होगा अब अगर front camera की बात करें तो इसमें 8MP का front shooter होगा और यह OnePlus 5 smartphone Android Nogget based Oxygen OS user interface पर चलेगा इसी के साथ ही यह 2.0 dash charging feature को भी support करेगा कमपनी का दावा हो सकता है कि इसकी battery 30 minute की charging में एक दिन का backup देगी और यह device 4G LTE support करेगा और fingerprint sensor home button पे placed हो सकता है क्योंकि leaked image में back panel पर fingerprint का कोई option नहीं दिया गया है तो दोस्तो ओपो मार्ट लिस्ट के अनुसार आने वाले OnePlus 5 device में यह सारे feature हो सकते हैं दोस्तो पहले भी इसकी कुछ leak खबर सामने आई थी और CEO Pete Loud वारा बताया गे specifications के अनुसार OnePlus 5 में 8GB RAM variant, 256GB storage variant होगा और इसमें 3600mAh की battery होगी और इसके 23MP के rear camera में optical image stabilization, zoom वा flash जैसे feature होगे और 16MP के इसके front camera की भी उमीद की जा रही है पर दोस्तो ओपो मार्ट लिस्टिंग के अनुसार ऐसा कुछ भी नहीं बताया गया है तो दोस्तो यह थी OnePlus 5 के कुछ leak specifications, इसके बारे में और कोई जानकारी मिलने पर हम आपको जरूर update करेंगे इस तरह के take update के लिए हमें like and subscribe जरूर करें और इस वीडियो को देखने के लिए आप सब का शुक्रिया